दोस्तों देखो, क्या आपको पता है क्या कि दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत को कैसे पहचाने? अभी दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत, इसका दोस्तों मतलब क्या होता है कि दोस्तों ऐसी औरत जिसका दोस्तों कैरेक्टर मतलब दोस्तों उसका चरित्र एकदम दोस्तों गंदा है, वो औरत ना अच्छी बिल्कुल भी नहीं है। मतलब दोस्तों अगर मैं आपको ना सिंपल भाषा में बताऊं तो दोस्तों ऐसी औरत जिसका कैरेक्टर, जिसका चरित्र गंदा है, जो औरत ना एक दोस्तों चरित्रहीन औरत है, तो दोस्तों ऐसी औरत को अगर दोस्तों आपको पहचानना होगा ना, तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों ऐसी ना पांच प्रकार की निशानी, जी हाँ ऐसी दोस्तों पांच प्रकार की निशानी जो दोस्तों अगर आपको ना किसी भी दोस्तों औरत के अंदर अगर दोस्तों दिखाई देना तो दोस्तों आप ऐसा समझ सकते हो कि दोस्तों वो औरत या फिर दोस्तों वो भाभी एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत वो दोस्तों है, ऐसा दोस्तों आप ना ऐसा दोस्तों समझ सकते हो। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ना वो वीडियो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है और दोस्तों आज का वीडियो ना पुरुषों को देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ एकदम दोस्तों पूरा देखें। तो दोस्तों बिना कुछ टाइम पास करे सीधी बात नो बकवास, चलो शुरू करते हैं आज के इस धमाकेदार वीडियो को। दोस्तों देखो, सबसे पहले जो दोस्तों फर्स्ट नंबर की जो दोस्तों निशानी है, जिस निशानी के आधार पर आप दोस्तों ये जज कर सकते हो कि वो औरत एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत है, तो दोस्तों वो निशानी दोस्तों ऐसी है कि दोस्तों अगर कोई भी औरत या फिर दोस्तों अगर कोई भी भाभी अगर दोस्तों अपना ना हस्बैंड होने के बावजूद, मतलब दोस्तों अगर कोई भी भाभी अपना पति होने के बावजूद अगर दोस्तों बेवजह फालतू में अगर दोस्तों बाहरी पुरुषों के साथ मतलब दोस्तों गैर मर्दों के साथ वो दोस्तों संबंध रखती है, वो दोस्तों अपना हस्बैंड होने के बावजूद वो दोस्तों बाहरी पुरुषों के साथ ज़्यादा दोस्तों बात करती है, तो दोस्तों उसका भी मतलब ऐसा ही होता है कि दोस्तों वो औरत ना एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत है। अभी दोस्तों आप दोस्तों ऐसा मत बोलना कि आजकल की औरतें ना मतलब ज़्यादातर बात करती है, बट मेरे भाई ऐसा नहीं होता। मतलब दोस्तों अगर कोई भी औरत ना अपना हस्बैंड होने के बावजूद अगर दोस्तों वह कुछ ज़्यादा ही फालतू में, मतलब दोस्तों कुछ काम धंधा उसको बिल्कुल भी नहीं है, वो फालतू में अगर दोस्तों बाहरी पुरुषों के साथ अगर दोस्तों संबंध रखती है तो दोस्तों वो औरत मेरे हिसाब से तो एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत वो दोस्तों होती है। अभी दोस्तों उसके बाद जो दोस्तों दूसरे प्रकार की निशानी है, वो दोस्तों निशानी कौन सी है कि दोस्तों अगर कोई भी औरत या फिर दोस्तों अगर कोई भी भाभी अगर दोस्तों छोटे छोटे कपड़े पहने या फिर एकदम दोस्तों टाइट कपड़े पहने, मतलब दोस्तों जिन कपड़ों में ना उसका अंग प्रदर्शन ज़्यादा हो सके, ऐसे दोस्तों कपड़े पहने ना, तो दोस्तों आप ऐसा समझ जाना कि दोस्तों वो औरत ना एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत है। क्योंकि दोस्तों जो औरत ना एक दोस्तों अच्छी औरत होती है, जो औरत ना एक दोस्तों संस्कारी औरत होती है, तो दोस्तों वो औरत ना कभी भी दोस्तों छोटे कपड़े या फिर दोस्तों टाइट कपड़े बिल्कुल भी दोस्तों नहीं पहनती। ऐसा दोस्तों मुझे लगता है। आपको क्या लगता है वो दोस्तों नीचे comment बॉक्स में आप दोस्तों मुझे बता सकते हो। तो दोस्तों एनीवेज अभी दोस्तों उसके बाद जो दोस्तों तीसरे प्रकार की निशानी है, तो दोस्तों तीसरे प्रकार की निशानी कौन सी है दोस्तों कि दोस्तों अगर कोई भी औरत या फिर दोस्तों अगर कोई भी भाभी अगर दोस्तों मतलब वह ना दोस्तों मतलब धूम्रपान करे, मद्यपान करे, मतलब दोस्तों आप समझ सकते हो कि दोस्तों अगर कोई औरत अगर दोस्तों दारू पीती है, सिगरेट फूकती है, दोस्तों देखो आपने भी आजकल के दुनिया में ऐसा दोस्तों देखा होगा कि दोस्तों कुछ दोस्तों औरतें होती है ना, वो औरतें दोस्तों दारू भी पीती है, सिगरेट भी फूकती है। तो दोस्तों ऐसी औरत जो दोस्तों औरत होने के बावजूद वो दोस्तों पुरुषों के जैसा मतलब दारू पीती है, सिगरेट फूकती है, तो दोस्तों ऐसी दोस्तों नशा करने वाली औरत मेरे हिसाब से तो एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत मतलब दोस्तों वो होती है। अभी दोस्तों आपका इसके बारे में क्या विचार है वो दोस्तों आप अपना विचार नीचे दोस्तों comment बॉक्स में आप दोस्तों मुझे बता सकते हो कि आपको क्या लगता है। तो दोस्तों अभी उसके बाद जो दोस्तों चौथे प्रकार की निशानी है, वो दोस्तों चौथे प्रकार की निशानी कौन सी है दोस्तों कि दोस्तों अगर कोई भी औरत या फिर दोस्तों अगर कोई भी भाभी अगर दोस्तों सिर्फ ना पैसों के लिए, क्या बोला मैंने, सिर्फ दोस्तों पैसों के लिए अगर दोस्तों कोई भी काम करे, मतलब अगर उसको आप ऐसा बोलोगे ना कि पैसों के लिए अगर तू इसको धोखा देगी ना तो मैं मतलब मतलब इतने इतने पैसे तुझे मैं दूंगा। तो दोस्तों अगर वह औरत ना पैसों के लिए अगर दोस्तों कुछ भी काम करने को तैयार हो जाए तो दोस्तों ऐसी औरत ना दोस्तों एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत वो दोस्तों होती है। क्योंकि दोस्तों जो अच्छी औरत है ना, जो दोस्तों संस्कारी औरत है, तो दोस्तों ऐसी दोस्तों संस्कारी औरत कभी भी दोस्तों पैसों के लिए ना दोस्तों कुछ भी काम बिल्कुल भी दोस्तों नहीं करती। वो दोस्तों वही दोस्तों औरत होती है जो पैसों के लिए कुछ भी काम करने को तैयार होती है। तो दोस्तों वो औरत ना दोस्तों एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत वो दोस्तों होती है। अभी दोस्तों उसके बाद जो दोस्तों पांचवें प्रकार की निशानी है, तो दोस्तों पांचवें प्रकार की निशानी कौन सी है दोस्तों कि दोस्तों अगर कोई भी औरत या फिर दोस्तों अगर कोई भी भाभी अगर दोस्तों औरत होने का वो दोस्तों फायदा उठाए ना, क्या बोला मैंने, अगर कोई भी औरत अगर दोस्तों वो औरत होने का वो दोस्तों फायदा उठाए ना, तो दोस्तों वो भी औरत एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत वो दोस्तों होती है। इसका दोस्तों मतलब क्या है कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि दोस्तों औरतों के लिए ना जो दोस्तों हमारा जो गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट ने ना दोस्तों औरतों के लिए मतलब कायदे कानून दोस्तों बनाए हैं। बट दोस्तों आपने ऐसा भी देखा होगा कि दोस्तों कुछ कुछ ऐसी औरतें होती है जो दोस्तों मतलब औरत होने का वो दोस्तों फायदा उठाती है। मतलब दोस्तों औरतों के लिए जो दोस्तों गवर्नमेंट ने जो दोस्तों कायदे कानून बनाए हैं, तो दोस्तों उन्हीं कायदे कानून का वह दोस्तों गलत इस्तेमाल वो दोस्तों करती है और दोस्तों पुरुषों को फंसाती है। तो दोस्तों अगर कोई भी औरत अगर दोस्तों औरत होने का वो दोस्तों फायदा उठाए ना, तो दोस्तों आप ऐसा समझ जाना कि दोस्तों वो औरत ना एक दोस्तों कैरेक्टरलेस औरत वो दोस्तों है। और दोस्तों ऐसी औरत से ना आप दोस्तों 10 फीट आप दोस्तों दूर ही रहना, क्योंकि ऐसी औरत आपको दोस्तों बर्बाद भी कर सकती है। तो दोस्तों फिलहाल दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहो, हैप्पी रहो, खुद का ख्याल रखो। Love you so much all of you.